सवय्या जो घनानन्द जी का विशय है वो स्वयम को साथ लेकर चलते हैं और अपनी प्रयासी को विशय बनाते हुए अपने विरा को वो प्रस्तुत करते हैं और इसी तरीके से हम सवय्य में भी ये विशय देखेंगे और आगे बढ़ते हैं और सवय्य का अर्थ समझते हुए इस वि प्रेयसी सुजान से मिला करते थे तो उसके लिए तब तो उस वक्त पर छवी यानि छवी इमेज जिसे कहा जाता है पीवत यानि पीना जीवत मतलब जीना हे मतलब थे कभी कह रहे हैं कि तब तो मैं तुम्हारी छवी को देखने मातर से ही जीता था यानि जब वो अपनी प्रेयसी सुजान से मिला करते थे तो वो उनकी छवी को देखकर ही अपने जीवन को बहतरीन समझ लेते थे और उनकी छवी को देखकर ही उनका जीवन जो है चलता रहता थ तो तब तो छवी पीवत पीवत यानि प्राप्त करके यानि उनकी छवी को महसूस करके ग्रहन करके पीवत का मतलब पीना होता है लेकिन यहाँ पर ग्रहन करने से इसका अर्थ लिया जाएगा तो तब तो उस वक्त उनकी छवी को देखकर ही मैं जीवित रहता था अब सोचत जात सोच कर भी लोचन आँखे जात यानि होना जर्य यानि जलना यानि अब तो जो विरह मैं सह रहा हूँ अपने प्रयेसी से अलग होने का की जो पीड़ा है जो मैं सह रहा हूँ अब तो उसको सोचने मात्र से भी मेरी आखें जो है रो रो कर जल रही है तो अब सोच कर भी आखें जलती जा रही है हित तोष के तोष सुप्रान पले हित तोष हित यानि हिर्दे के संतुष्टी के तोष तोष यानि संतोष यानि हिर्दे को संतुष्टी हो जाए इस तरीके से अपनी प्रयसी की छवी को प्राप्त कर लेना उसी से उनके जो प्राण थे वो पल रहे थे यानि उन्होंने अपनी प्रेशी सुजान को देख लिया तो उनके हिर्दे को संतुष्टी हो गई और उसी संतुष्टी होने के संतोष से कि छवी ही उन्होंने अपनी प्रेशी की देख लही तो ये संतोष था उनका कि उनको छवी भी देखने को मिल गी उनके लिए काफी है तो हित तोष यानि हिर्दे की संतुष्टी के तोष सू के तोष यानि संतोष सू मतलब से प्राण यानि प्राण पले मतलब पले यानि हिर्दे की संतुष्टी से के संतोष से ही तब तो प्राण पलते थे बिलेलात महादुक दोश भरे अब तो जीवन में विरह के नाम पर ऐसा दोश आ गया है कि इस विरह से बिलेलात यानि ये अलग होना अपनी प्रयासी से अलग होना बिललात का रथ होता है अलग होना यानि विरह तो ये बिललात यानि अलग होना अपने प्रियसी से ही मेरे जीवन का अब सबसे बड़ा दुख बन गया है गनानंद मीत सुजान बिना सब ही सुख साज समाज टरे उन्होंने अपनी प्रेसी के विराह में अब उन्हें अपने जीवन में कुछ भी अच्छा नहीं लगता है और इसी के लिए सब ही सुख साजो समान और समाज टार दिये हैं हटा दिये हैं अपने जीवन से टारना यानि हटा देना तब हार पहार से लागत है जब वो अपनी प्रेशी से मिलते थे तो एक मामुली सा हार जो नाइकाएं अपने गले में पहना करती थी अपनी सुन्दरता को बढ़ाने के लिए तब वो मामुली सा हार भी जो है पहार की समान दूरी पैदा करने वाला लगता था तब हार पहार से लागत है तब उस वक्त हार जो है पहार से लगते थे अब आनी के बीच पहार पढ़े अब हमारे बीच जो है पहार जैसी दूरी ही आ गई है अब आनी के बीच पहार पड़े बीच हम दोनों के बीच पहार यानि पहार पड़े मतलब पड़ गया है पहार जैसी दूरी हम दोनों के बीच आ गई है तो हमने देखा कि इस सववये में भी किस तरीके से घनानन ने अपने और अपनी प्रेसी यानि सुजान के बीच जो वि और अपनी व्यथा को किस प्रकार से नोने पेश किया एक बर फिर से पंक्तियों को दोरा लेते हैं। तब तो छवी पीवत जीवत हैं। तब उस वक्त तो मैं अपने प्रियसी की छवी को देखकर ही जी लेता था। अब सोचत लोचन जात जरे। अब उस विशे में सोच कर भी जो है मेरी आखें रो रो कर जलती जा रही हैं हित्यतोष के तोष सु प्रान पले हिर्दे की संतोष हिर्दे की संतुष्टी से संतोष हो जाने से मेरे प्रान पला करते थे अब इस अलगाओं ने मेरे जीवन को सबसे बड़े दोश और दुख से भर दिया है घनानन्द मीट सुजान भीना अपनी मीट यानि अपनी प्रयसी सुजान के भीना उन्होंने अपनी जीवन में शामिल सारे ही सुख, साजो समान और समाज को टार दिया है यानि हटा दिया है तब हार पहार से लागत है तब हार भी जो है वो पहार के समान लगता था जब वो अपने प्रेसी से मिला करते थे अब आने के बीच पहार पड़े अब हम दोनों के बीच पहार सा जो है विरह आ गया है दूरी आ गई है